नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के छह शहरों में बनेगा Ring road. Corona से बचाने के लिए Bihar Board के छात्र कक्षा से लेकर बरामदे में देंगे exam. शिक्षा विभाग ने पत्र लिखकर 24 घंटे के अंदर की निलंबित शिक्षकों की सूची जारी करने की मांग। Bihar में भिखारियों को जोड़ा जाएगा स्वरोजगार योजना से। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्केड्यूल हुआ जारी। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के छह शहरों में बनेगा Ring road. Bihar का पथ निर्माण विभाग एक के बाद एक कई योजनाओं को ला रहा है, जिससे प्रदेश के लोगों के लिए यातायात की व्यवस्था सुगम की जा सके। इसी कड़ी में Bihar के विभिन्न प्रमुख शहरों में Ring road बनाए जाने का प्रस्ताव है। अभी फिलहाल प्रदेश की राजधानी पटना में ही Ring road का निर्माण हो रहा है, लेकिन राजधानी की तर्ज पर राज्य के अन्य प्रमुख शहरों में Ring road बनाने के लिए पिछले दिनों ही पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने केंद्रीय सड़क एवं राजमार्ग परिवहन मंत्रालय के अधिकारियों के साथ बैठक की थी। पांच शहरों में से राज्य के तीन शहरों का नाम फाइनल हो चुका है। ये तीन शहर है गया, भागलपुर और मुजफ्फरपुर, जबकि बाकी दो शहरों में भोजपुर, कटिहार, बेगूसराय, छपरा, दरभंगा पर विचार चल रहा है। पथ निर्माण विभाग ने इस प्रस्ताव पर केंद्र सरकार ने सैद्धांतिक सहमति दे दी है। कोविड कार्य में लगे पचास हजार कर्मियों को मिलेगी पूर्ण प्रोत्साहन राशि। Bihar में Corona के मामलों में उतार चढ़ाव के बीच नीतीश सरकार ने Corona रोकथाम में लगे लगभग पचास हजार कर्मियों के लिए अहम घोषणा की है, जिसके तहत Corona की तीसरी लहर के दौरान पांच महीने की पूर्ण प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया गया है। ऐसा हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि स्वास्थ्य विभाग ने स्वास्थ्य उपकेंद्र सह हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर नियोजित स्वास्थ्य कर्मियों को प्रोत्साहन राशि का भुगतान करने की मंजूरी दे दी है, जिसके बाद ही राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह ने सभी जिलों के सिविल सर्जन को निर्देश जारी कर इन केंद्रों पर तैनात कर्मियों को प्रोत्साहन राशि देने का निर्देश दिया है। जारी खबर के अनुसार इन स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या पचास हजार से अधिक है, जिसके बाद ही अब इनको पूर्ण प्रोत्साहन राशि का भुगतान होगा। हाड़ कपाने वाली ठंड से अभी Bihar वासियों को नहीं मिलेगी कोई राहत। Bihar में ठंड का प्रकोप लगातार जारी है। आलम कुछ यूं है कि कई जिलों में शीतलहरी के साथ साथ बारिश भी देखने को मिल रही है। बीती शाम की ही बात करें तो राजधानी पटना समेत कई जिलों में छिटपुट बारिश भी देखने को मिली, जिसके बाद ही आज सुबह पटना समेत कई जिला कोहरे की चादर में लिपटा हुआ नजर आया। हालांकि अभी लोगों को ठंड के सितम से कोई राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो चार दिन से कनकनी और कोल्ड डे झेल रहे जिलों में अब बारिश के आसार बन रहे हैं। इसको ध्यान में रखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है और 21, 22, 23 और 24 जनवरी को कई जिले में बारिश, मेघ गर्जन और ओलावृष्टि की आशंका जताई है। मौसम विभाग के माने तो मध्य प्रदेश की तरफ से चक्रवातीय स्थिति बनने और उसके एक दो दिनों में Bihar की तरफ बढ़ने से बारिश की स्थिति बनेगी। Corona से बचाने के लिए Bihar Board के छात्र कक्षा से लेकर बरामदे में देंगे exam. Bihar में Corona की तीसरी लहर की मार के बीच Bihar Board की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं जल्द ही शुरू होने वाली है। हालांकि Corona के वर्तमान माहौल में Bihar शिक्षा विभाग के लिए परीक्षा का आयोजन समय पर करवाना किसी चुनौती से कम नहीं होने वाली है, जिसको ही ध्यान में रखते हुए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग ने अब नई योजना बनाई है, जिसके तहत एक बेंच के दोनों कोनों पर दो ही बच्चे बैठेंगे, उसके पीछे दो फीट की दूरी पर दूसरा बेंच होगा। इस बेंच पर एक छात्र को बिठाया जाएगा। इसके बाद तीसरे बेंच पर फिर दो छात्र को अलग अलग बिठाया जाएगा। इसे डायग्राम में बनाकर बोर्ड ने सभी जिला शिक्षा कार्यालयों को भेज दिया है। इसी क्रम में सभी कक्षाओं में परीक्षार्थियों को बैठाया जाएगा। अगर किसी स्कूल में जगह की कमी होगी तो परीक्षार्थियों को बरामदे में बिठाया जाएगा। इतना ही नहीं, अगर इसके बाद भी जगह कम पड़ती है तो पंडाल और टेंट लगाकर स्कूलों द्वारा परीक्षा का आयोजन करवाया जाना है। Bihar में भिखारियों को जोड़ा जाएगा स्वरोजगार योजना से। Bihar में भिखारियों को जल्द ही स्वरोजगार योजना से जोड़ा जाना है। राज्य के सभी पर्यटन स्थलों से भिक्षावृत्ति खत्म करने के समाज कल्याण विभाग और पर्यटन विभाग की तरफ से एक पहल की जा रही है, जिसमें जुलाई 2022 तक सभी पर्यटन वाले जगहों से भिक्षावृत्ति से मुक्त कराने के लिए अभियान चलाया जाएगा, जिसके तहत ही समाज कल्याण और पर्यटन विभाग संयुक्त रूप से अभियान चलाएगा ताकि यहाँ के उन लोगों को स्वरोजगार से जोड़ा जा सके। इसके लिए वैसे भिखारियों की जिलों में टीम तैयार की गई है जो खुद पहले भिक्षावृत्ति से जुड़े हुए थे। इसके लिए ही नुक्कड़ नाटक के द्वारा जागरूक कर सभी भिखारियों को स्वरोजगार से जोड़ने की प्रक्रिया की जाएगी। इसके लिए सभी जिलों को दिशा निर्देश भेज दिया गया है। मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति उन्मूलन कार्यक्रम के तहत सभी डीएम की निगरानी में भिखारियों को रेस्क्यू किया जाएगा। Vigilance के सवालों से घिरे दिखे मगध विश्वविद्यालय के VC. मगध विश्वविद्यालय के कुलपति राजेंद्र प्रसाद के खिलाफ कुलपति रहते 30 करोड़ से अधिक की वित्तीय अनियमितताओं को करने का आरोप है। इसी आरोप के आधार पर लगातार उनसे सवाल जवाब भी किए जा रहे हैं। यह कारण है कि इन दिनों वो Vigilance के सवालों के घेरे में है। इसी को लेकर बीते दिन विशेष निगरानी इकाई के सामने वो हाजिर हुए। खबरों के अनुसार गुरुवार को उनसे स्पेशल निगरानी इकाई के अधिकारियों ने जब पूछताछ शुरू की तब वो संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए। खबरों की माने तो डेढ़ घंटे की पूछताछ में मगध विश्वविद्यालय के कुलपति को कई बार पसीने भी आए। मामले का अनुसंधान कर रहे अनुसंधानकर्ता डीएसपी सुधीर कुमार के नेतृत्व में कुलपति से पूछताछ हुई। शिक्षा विभाग ने पत्र लिखकर 24 घंटे के अंदर की निलंबित शिक्षकों की सूची जारी करने की मांग। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने बीते दिन अपना निर्देश जारी करते हुए सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिखकर निलंबित शिक्षकों की जानकारी 24 घंटे के अंदर मांगी है। साथ ही उन्होंने नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा है कि इस तरह की जानकारी अक्टूबर 2021 में मांगी गई थी। इसको लेकर अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा कि प्रत्येक निलंबित शिक्षक का नाम, नियोजन तारीख, विभागीय कार्रवाई और निलंबन की तारीख साफ साफ तौर पर बताएं। पत्र में यह भी बताया गया है कि लोक शिक्षा के परिवाद के संदर्भ में मांगी गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि शिक्षा विभाग का मानना है कि जिला स्तर पर तमाम निलंबन के मामले हैं जो सालों से लंबित है, उस पर जिला शिक्षा पदाधिकारियों की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। इससे भ्रष्ट आचरण को बढ़ावा मिल रहा है। Bihar में दो बड़ी रेल परियोजना इस साल होगी पूरी। Bihar में इस साल दो बड़ी रेल परियोजनाओं को पूरा करने की कवायद तेज कर दी गई है, जिसके बाद अब उम्मीद है कि सकरी, निर्मली और झंझारपुर लौकहा बाजार रेलखंड पर तमरिया निर्मली के बीच 22 किलोमीटर और सहरसा फारबिसगंज रेलखंड पर ललित ग्राम फारबिसगंज के बीच 29 किलोमीटर बड़ी रेल लाइन बिछाने का काम इस साल पूरा हो जाएगा, जिस पर ही लगभग चौदह करोड़ रुपए खर्च होंगे। पुमरे के जीएम अनुपम शर्मा की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार फारबिसगंज तक रेल कनेक्टिविटी होने के बाद जोगबनी, कटिहार और गुवाहाटी से मिथिला का सीधा रेल संपर्क होगा। झंझारपुर निर्मली रूट की ट्रेन कोसी रेल महासेतु सरायगढ़ और राघोपुर होकर फारबिसगंज पहुंच जाएगी। बिजली मीटर की शिकायतों पर Patna high court दिखा गंभीर। Bihar को स्मार्ट बनाने के लिए भले ही Bihar सरकार हर जिले में घर घर में स्मार्ट प्रीपेड इलेक्ट्रॉनिक मीटर लगाने का काम कर रही हो, लेकिन स्मार्ट प्रीपेड इलेक्ट्रॉनिक मीटर की शिकायतें भी लगातार सामने आ रही है। अब तो ये शिकायतें Patna high court तक पहुंच गई है, जिसके तहत ये उपभोक्ता का दावा है कि इन मीटर से बिजली का बिल अधिक आता है। वहीं कंपनी ने ऐसी किसी गड़बड़ी से साफ तौर पर इनकार किया है। हालांकि इसको लेकर अब Patna high court की तरफ से मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायाधीश एस कुमार की खंडपीठ ने राज्य में इलेक्ट्रॉनिक मीटर की जांच कराने हेतु दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए Bihar सरकार के ऊर्जा विभाग और नॉर्थ और साउथ Bihar विद्युत वितरण कंपनियों को निर्देश दिया है कि तीन सप्ताह के अंदर पूरे राज्य में विद्युत उपभोक्ताओं की शिकायत के निवारण के लिए फोरम स्थापित किया जाए। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के लिए इस संगठन ने वित्त मंत्री को सौंपा ज्ञापन। Bihar में बीते कई दिनों से विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग उठाई जा रही है। हालांकि अब तक ये मांग केवल जदयू और विपक्षी दलों की तरफ से उठाई जा रही थी, लेकिन अब और संगठन ने भी इस आवाज को उठाना शुरू कर दिया है, जिसके तहत Bihar chamber of commerce and industries की तरफ से अब इस मांग को उठाया गया है। इतना ही नहीं, Bihar chamber of commerce and industries ने तो इसके लिए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को बजट पूर्व ज्ञापन भी सौंप दिया। चैम्बर के अध्यक्ष पी के अग्रवाल ने कहा कि इसमें Bihar के आर्थिक विकास के लिए कई सुझाव दिए गए हैं। साथ ही स्थितियों को देखते हुए Bihar को विशेष राज्य का दर्जा और पैकेज की मांग भी की गई। साथ ही साथ उन्होंने तीव्र विकास के लिए उत्तर Bihar को गैस पाइपलाइन से जोड़े जाने पर भी जोर दिया है। विधान परिषद की 24 सीटों को लेकर भाजपा और जदयू में मंथन जारी। पंचायत चुनाव के बाद Bihar में विधान परिषद के चुनाव को लेकर तैयारियां जोर शोर से देखने को मिल रही है। हालांकि अभी आधिकारिक तौर पर चुनाव को लेकर के तो कोई घोषणा नहीं हुई है, लेकिन पार्टी अपनी तरफ से तैयारियों में जम गई है। इसी कड़ी में Bihar में विधान परिषद की चौबीस सीटों पर चुनाव होने हैं। चुनाव को लेकर दोनों गठबंधन में पेंच फंसा है। एनडीए के घटक दलों में भी सीट बंटवारे पर जिच कायम है। एनडीए में सबसे बड़ा दल भाजपा तेरह सीट अपने खाते में चाह रही है। वहीं सहयोगी दल जदयू विधानसभा चुनाव दो हजार बीस का फॉर्मूले की मांग कर रही है। दूसरे सहयोगी मांझी भी दो सीटों की डिमांड कर परेशानी बढ़ा रहे हैं। इधर Bihar भाजपा ने गेंद केंद्रीय नेतृत्व के हवाले कर दिया है, जिसके बाद ही मानक जारी करने की बात कही गई है। ते Tejashwi साल 2022 में होंगे cm. Bihar की राजनीति में इन दिनों खेला होने की चर्चा खूब हो रही है, क्योंकि विपक्ष लगातार ऐसे दावे कर रहा है कि खरमास के बाद कभी भी Bihar में खेला हो सकता है। इसको अब और ज्यादा हवा राजद के प्रवक्ता ने दे दी है, जिसके तहत ही राजद के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने कहा है कि राजद सबसे बड़ी पार्टी है और हमें लग रहा है कि Tejashwi यादव मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। बता दें कि Bihar में दो हज़ार बीस में विधानसभा चुनाव हुआ है और इसके बाद चुनाव दो हज़ार पच्चीस में होंगे, लेकिन राजद का दावा है कि इससे पहले नीतीश सरकार टूट जाएगी और इस साल दो हज़ार बाईस में Tejashwi मुख्यमंत्री बनेंगे। हालांकि राजद का ये दावा कितना सही है कितना नहीं, ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। पांच साल तक के बच्चों के लिए मास्क जरूरी नहीं। देश भर में Corona की जारी तीसरी लहर के बीच हेल्थ मिनिस्ट्री ने पांच साल तक के बच्चों के लिए अहम गाइडलाइन जारी की है, जिसके तहत मिनिस्ट्री ने ऐसे बच्चों के लिए मास्क की अनिवार्यता को खत्म कर दिया है। सरकार ने साफ किया है कि Corona वायरस संक्रमण की गंभीरता के बावजूद अठारह साल से कम उम्र के बच्चों पर एंटीवायरल या मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का उपयोग नहीं किया जा सकता। बिना लक्षण वाले और हल्के मामलों के उपचार के लिए एंटीमाइक्रोबियल्स या फिर प्रोफिलैक्सिस की सिफारिश नहीं की जाती। यदि 18 से कम उम्र वाले बच्चों पर स्टेरॉइड का उपयोग किया जाता है तो सुधार के आधार पर 10 से 14 दिनों में इसकी खुराक कम करते जाना चाहिए। देश भर में डराने लगे हैं Corona के दैनिक मामले। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान देश में तीन लाख सैंतालीस हजार दो सौ चौवन नए मामले सामने आए हैं, जबकि कल यानी 20 जनवरी 2022 को तीन लाख सत्रह हजार पांच सौ बत्तीस मामले सामने आए थे। वहीं देश में अब तक Corona वायरस के Omicron वेरिएंट के नौ हजार छह सौ बानवे मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें कल के मुकाबले चार दशमलव तीन छह फीसदी की वृद्धि हो चुकी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किए गए अपडेट के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में सात सौ तीन लोगों की जान गई है, जबकि दो लाख इक्यावन हजार सात सौ सतहत्तर लोग इस बीमारी से ठीक हुए हैं। वहीं यदि दैनिक पॉजिटिविटी दर की बात की जाए तो सत्रह दशमलव नौ चार फीसदी पर पहुंच गई है। गौरतलब है कि अब तक देश में इकहत्तर दशमलव एक पांच करोड़ Corona टेस्ट किए जा चुके हैं। वहीं पिछले चौबीस घंटे में उन्नीस लाख पैंतीस हजार नौ सौ बारह टेस्ट किए गए थे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्केड्यूल जारी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हजार बाईस में भारत अपने अभियान की शुरुआत पाकिस्तान के खिलाफ ही करेगा। पिछले साल यूएई और ओमान में खेले गए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ही भारत ने पहला मैच पाकिस्तान के खिलाफ ही खेला था, जिसमें पहली बार पाकिस्तान ने किसी वर्ल्ड कप मुकाबले में भारत को शिकस्त दी थी। इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में होना है। आईसीसी ने शुक्रवार को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हजार बाईस के कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। इस कार्यक्रम के मुताबिक भारत अपना पहला मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ तेईस अक्टूबर को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेलेगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आगाज सोलह अक्टूबर से होगा और फाइनल तेरह नवंबर को मेलबर्न में ही खेला जाएगा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मीनू कुमारी, श्वेता सिंह, शंकर मुखिया, अनिल कुमार, एस के पंडित, मोहम्मद इम्तियाज, शब्बीर खान, रवि कुमार, बिट्टू कुमार, संजय यादव, नीरज कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में शराबबंदी कानून में संशोधन की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।